आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं अगर आप WhatsApp पर किसी को voice message send कर रहे हैं और यहाँ पर send करने पर आपको ये problem आ रही है जब आप microphone के icon पर click कर रहे हैं तो आपको show होता है To record a voice message, allow WhatsApp access to your microphone, tap settings permission and turn microphone on तो ये problem आपको क्यों आ रही है और इसे कैसे ठीक करें आईए जान लेते हैं तो ये problem आपको आ रही है क्योंकि WhatsApp पर voice message send करने के लिए आपके mic का use किया जाता है बट WhatsApp के लिए यहाँ पर microphone की permission चालू नहीं है तो इसलिए यहाँ पर आ रहा है voice message send करने के लिए WhatsApp को microphone की permission देनी है तो यहाँ पर यह जो नीचे आएगा settings का option तो यहाँ पर setting पर click करिए और setting पर click करके यह वाला page आपके सामने आएगा यहाँ पर आने का दूसरा तरीका है अगर settings का option आपके phone में नहीं आ रहा है तो WhatsApp के icon पे एक से दो second किलिक करके रखिए उसके बाद आएगा उपर app info इस पर click करिए और app info पर click करके आप यहाँ पर आ सकते हैं और उसके बाद यहाँ पर नीचे आएगा app permission या फिर permission के नाम से तो इस पर आप click करिए इस पर click करने के बाद आएगा allowed और allowed के नीचे आएगा not allowed तो not allowed में यहाँ पर आएगा microphone तो अब microphone पर click करिए और इस पर click करके यह जो first option आएगा allow only while using the app इसे select करिए इस option को select करने के बाद back आएगा यह यानि कि microphone की permission allow हो चुकी है on हो चुकी है अब उसके बाद चेक करिए आपको whatsapp पर यह error नहीं आएगी तो देख सकते हैं अब हमें error नहीं आ रही है अब हम इसे hold करके voice message send कर सकते हैं तो अगर आपको यह video पसंद आई तो इस video को like जरूर करें